जय हिंद साथियों, स्वागत आप सभी का एक बार फिर से SK_classes raj में। साथियों, सितंबर 2021 में navy tradesman स्किल के लिए रिक्वायरमेंट निकाला गया था, जो कि पोर्ट ब्लेयर अंडमान से निकाली गई रिक्वायरमेंट थी, जिनकी अप्रैल 2022 में एग्जाम करवाई गई थी और जुलाई में इनका रिजल्ट वो पब्लिश कर दिया गया था। अभी उन सभी के ज्वाइनिंग है वो स्टार्ट हो गए हैं। अब आपके मन में एक विचार आता होगा कि पोर्ट ब्लेयर में पेमेंट कितना रहेगा, क्या-क्या फैसिलिटीज आपको वहां पर मिलने वाली है। इसको लेकर काफी साथियों ने comment भी किया है, तो आज के इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी मिलेगी। वीडियो को अंत तक देखना, जिससे कंप्लीट इंफॉर्मेशन आपको समझ में आ सके। चैनल पर यदि आप पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके और बेल आइकन को प्रेस कर लेना, जिससे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप सबसे पहले प्राप्त करते रहें। ठीक है दोस्तों, करते इस वीडियो को स्टार्ट। साथियों, अंडमान निकोबार एक आइसलैंड है और एक आइसलैंड पर जॉब करने का मजा ही कुछ और होता है। क्या-क्या फैसिलिटीज आपको यहाँ पर मिलने वाली है उसके बारे में डिटेल्स इस वीडियो में देखने वाले हैं। सबसे पहले बात करते हैं ड्रेस कोड की। ड्रेस कोड में आपको यहाँ पर एक डांगरी मिलने वाली है, उसके अलावा आपको शूज मिलेगा। रहने के लिए आपको यहाँ पर रूम मिलता है, वो स्टार्टिंग में आपको नहीं मिले, उसके बाद में आपको रूम अवेलेबल करवा दिया जाता है। खाने के लिए कैंटीन मिलता है, यानी कि आपको सस्ता खाना है वहां पर कैंटीन में उपलब्ध हो जाता है। इसके बाद में बात करें कैंटीन कार्ड की। कैंटीन कार्ड में आपको ओनली फॉर ग्रोसरी जो कैंटीन कार्ड है वो भी अवेलेबल करवाया जाता है। इसके अलावा जो लिकर कार्ड है वो आपको यहाँ पर नहीं मिलता है। मेडिकल सुविधा यहाँ पर आपको मिलने वाली है। मेडिकल सुविधा में जैसे आप बीमार हो गए, आपके जो पेरेंट्स हैं उनके लिए भी आपको यहाँ पर मेडिकल सुविधा है वो मिलने वाली है। एक साल में आपको फ्लाइट की टिकट मिलने वाली है, उसमें एक टिकट आपको पूरी मिलेगी और हाफ टिकट आपको उसमें मिलने वाली है, यानी कि आपको डे टिकट जो है जो फ्लाइट की वो मिलने वाली है। ठीक है दोस्तों, ये आपका जो प्रोबेशन काल हो जाएगा उसके बाद में ये जो भी शर्तें हैं आपके पूरी लागू हो जाएंगी। जो भी फैसिलिटीज आपको मिलने वाली है वो आपका जो जैसे दो साल का इसमें प्रोबेशन काल दिया गया है वो कंप्लीट होने के बाद में आपकी जो भी फैसिलिटीज है वो कंप्लीट आपको दे दी जाएगी। ठीक है दोस्तों, यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। साथियों, वर्किंग टाइम की अगर बात करें तो वर्किंग टाइम में आपको यहाँ पर आठ घंटे की जॉब होने वाली है, जिसमें आपको सुबह आठ पी एम से शाम को चार पी एम तक आपकी जॉब रहने वाली है। उसमें आपको आधा घंटे का लंच टाइम मिलेगा साढ़े बारह से लेकर एक पी एम तक का। इसके अलावा जो सेकेंड सैटरडे है और संडे आएगा आपका, और फोर्थ सैटरडे और संडे जो भी है उसमें आपका ऑफ रहने वाला है, जिसका कोई पेमेंट आपका कटने वाला नहीं है। ठीक है दोस्तों, इसके अलावा जो भी छुट्टियां हैं आपकी वो अलग से मिलने वाली है। इसके अलावा जैसे आपको टोटल फिफ्टी जो छुट्टियां हॉलीडेज हैं वो आपको इसमें मिलने वाले हैं, जिसमें आपको मैं डिवाइड करके बताता हूं कैसे कैसे आपको इसमें छुट्टियां मिलने वाली है। इसमें आप देखेंगे दोस्तों, अपने एक ग्राफ के माध्यम से समझते हैं। इसमें आपको टोटल पचास छुट्टियां मिलेंगी, जिसमें से सीएल मिलने वाली है आपको दस छुट्टियां, पीएल या ईएल मिलने वाली आपको तीस छुट्टियाँ। इसके बाद में बात करें मेडिकल, मेडिकल आपको टोटल दस छुट्टियाँ मिलने वाली है। ये टोटल मिला के आपकी टोटल फिफ्टी छुट्टियाँ हो गई, जिनका आपको पेमेंट मतलब वहां पर पेमेंट नहीं कटने वाला है। ये छुट्टियां आपको प्रोबेशन काल होने के बाद में पूरी छुट्टी आप एक साल में फिफ्टी छुट्टी ले सकते हैं। इसके अलावा जितने भी आपके जिस क्षेत्र में आप जॉब कर रहे हैं उसमें गवर्नमेंट हॉलीडेज आते हैं, उनकी आपको छुट्टियां मिलने वाली, सोलह छुट्टियां आपको गवर्नमेंट हॉलीडेज की मिलने वाली है जीएच। ठीक है दोस्तों, यहाँ तक आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। छुट्टियों का मैंने पूरा आराम से अच्छे से आपको बताया है। आप फिर भी अगर कुछ डाउट आता है तो आप मेरे से पूछ सकते हैं। इसके अलावा अगर आप और भी छुट्टियां लेना चाहते हैं तो आप विदाउट पेमेंट छुट्टियां ले सकते हैं, उनका आपको किसी प्रकार का पेमेंट है वो मिलने वाला नहीं है। इसमें से दोस्तों मैं बात करूं सीएल है, दस छुट्टियां वो आपको कंपलसरी लेनी होती है एक साल के अंदर। अगर आप वो नहीं लेते हैं तो वो लेप्स हो जाती है। बात करें पीएल और ईएल की, तीस छुट्टियां पीएल आपको मिलने वाली है, इसको ईएल भी बोल सकते हैं। ये छुट्टियां है आप इसको रिटर्न भी करवा सकते हैं। जैसे आपने साल में अगर तीस छुट्टियां नहीं ली है तो आप इनको जमा करवा सकते हैं। आपकी सर्विस में टोटल तीन सौ छुट्टियां जमा होंगी, उनका आपको पैसा मिल जाता है। ये पीएल और या ईएल है, यही जमा होती है। ठीक है दोस्तों, ये आपको छुट्टियों का पूरा अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं सैलरी की। सैलरी को लेकर काफी दोस्तों के कमेंट्स आए हैं कि सर हमारी जो पोर्ट ब्लेयर में अगर जॉब लगी है तो वहां पर कितनी सैलरी हमारी रहने वाली है, उसके लिए एक प्रॉपर वीडियो बनाइएगा। तो मैं आपके लिए वीडियो लेकर आया हूं। स्किल्ड पोस्ट के लिए आपका जो बेसिक रहने वाला है दोस्तों वो उन्नीस हजार नौ सौ आपको वहां पर बेसिक रहने वाला है। इस पोस्ट को लेवल टू के अंतर्गत रखा गया है ग्रुप सी में। अब बात करते हैं, इसको पूरा डिवाइड करके बताता हूं आपका बेसिक, डीए, एचआरए जो भी कैसे मिला के आपका पूरा पेमेंट बनने वाला है। बात करें बेसिक की, बेसिक आपका रहने वाला है उन्नीस हजार नौ सौ, उसमें आपका डीए है वो जुड़ जाएगा। इसके अलावा एचआरए है वो जुड़ जाएगा। डीए जो अभी वर्तमान समय में आपका जो डीए मिलने वाला है दोस्तों वो है आपका अड़तीस परसेंट, यानी कि थर्टी एट परसेंट आपको मिलेगा, क्योंकि इससे पहले थर्टी फोर परसेंट मिल रहा था। अभी एक जो अक्टूबर था वहां से अभी स्टार्ट कर दिया गया है थर्टी एट परसेंट। एचआरए की अगर दोस्तों बात करें तो एचआरए अलग अलग क्षेत्र के हिसाब से मिलता है, इसमें नौ परसेंट, अठारह परसेंट और छत्तीस परसेंट। मुंबई जैसे हाईटेक सिटी है उसकी अगर बात करें महानगर में, तो वहां पर जो है आपका एचआरए रहने वाला है ये जैसे चौवन सौ या पचपन सौ रुपये रहता है। इसके अलावा जो न्यूनतम इससे नीचे सिटी आती है उसमें आपका अठारह सौ या छत्तीस सौ रुपये रहने वाला है। तो अंडमान निकोबार की बात कर रहे हैं अपन पोर्ट ब्लेयर की, वहां पर आपका छत्तीस सौ रुपये एचआरए रहने वाला है। और इसके अलावा जैसे वहां पर आइसलैंड है तो आइसलैंड का जो अलाउंस है आपका वो सात हजार रुपये आइसलैंड का रहने वाला है। अब इनका टोटल अगर अपन बात करें, टोटल मिला के आपकी सैलरी कितने बनने वाली है, तो उसमें आप ऐड करेंगे जैसे उन्नीस सौ उन्नीस हजार नौ सौ रुपये आपका बेसिक हो गया, प्लस उसमें आपका जो डीए है, डीए आप निकालेंगे, जैसे उन्नीस हजार नौ सौ का जो बेसिक आपको हिसाब से आपका अड़तीस परसेंट डीए निकालते हैं तो आपका डीए बनेगा सात हजार पाँच सौ बासठ रुपये आपका डीए बन जाएगा। इसके अलावा जो आपका एचआरए है उसमें आप ऐड कर देंगे छत्तीस सौ रुपये आपका एचआरए हो जाएगा, प्लस में आपका जो आइसलैंड अलाउंस है वो हो जाएगा सात हजार रुपये। टोटल मिला के जो बनेगा आपका अड़तीस हजार बासठ रुपये आपका टोटल इसमें बनने वाला है। अब ये जो आपका पेमेंट बना है दोस्तों, इसमें से आपका जो एनपीएस है, एनपीएस दोस्तों मैंने बताया था आपको नेशनल पेंशन सिस्टम है, इसमें से आपका दस परसेंट कटेगा, जो आपका बेसिक है उसका दस परसेंट आपका इसमें कटने वाला है। इसको अगर से आप दस परसेंट माइनस कर देंगे तो आपका जो पेमेंट बचने वाला है अड़तीस हजार बासठ में छत्तीस हजार बहत्तर रुपये आपका इसमें मिलने वाला है। एनपीएस दोस्तों मैंने पहले बताया भी था पिछले वीडियो में आपको। एनपीएस होता है दोस्तों जैसे आपका जो पेंशन है, इससे पहले दो हज़ार चार से पहले जो पेंशन मिलती थी वो मिलती थी दोस्तों जितना आपको जैसे बेसिक रिटायरमेंट के टाइम में उसका आधा पेमेंट आपको मिल, मिलता था उसमें। अभी जो नया सिस्टम बनाया गया है उसमें ये है जैसे दस परसेंट आपका जो एनपीएस कटेगा वो मिलाकर जब आप रिटायरमेंट हो जाएंगे तब तक उसमें से मतलब चौदह परसेंट गवर्नमेंट अपनी तरफ से मिलाएगी और टोटल पैसा आपको एक साथ दे दिया जाएगा। यह है एनपीएस का सिस्टम। ठीक है दोस्तों, ये छत्तीस हजार बहत्तर रुपए मैंने आपको बताए हैं। इसके अलावा जैसे अगर ओवर टाइम आपको अगर मिलना स्टार्ट हो जाता है तो ओवर टाइम आप इसमें ऐड कर देंगे, जितना ओवर टाइम आप लेते हैं वो इसमें ऐड हो जाएगा, यानी कि ओवर टाइम मिलाकर आपकी लगभग सैलरी बढ़ने वाली है दोस्तों चालीस से पैंतालीस हजार रुपए के बीच में। ये मैंने बताया है दोस्तों। आपका प्रोबेशन काल जैसे पूरा कंप्लीट हो जाएगा दो ईयर के बाद में, तो आपकी सैलरी वो और भी बढ़ा दी जाएगी। ठीक है दोस्तों, ये मैंने आपको अच्छे से समझाया है जो अंडमान निकोबार पोर्ट ब्लेयर है वहां पर क्या क्या फैसिलिटीज आपको मिलने वाली है, कितनी आपको छुट्टियां मिलेगी और कैसे आपको कितना पेमेंट मिलने वाला है। तो I hope आप दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छे से समझ में आ गया होगा। फिर भी अगर किसी भाई का comment है तो आप वीडियो में comment करके मेरे से पूछ सकते हैं। वीडियो को लाइक जरूर करके जाना दोस्तों, और चैनल पर यदि आप पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके रख लें दोस्तों, क्योंकि यहाँ पर आपको ऐसे ही और कंटेंट मिलने वाले हैं। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।